आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें एक रिंग दिया गया है जिसका मास और रेडियस हमें मालूम है। ये एक एंगुलर वेलोसिटी से अपने वर्टिकल एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है। और अब हम क्या कर रहे हैं, दो मास जिनका मास हमें मालूम है उसे हम इसके सेंटर पे रख दे रहे हैं और साथ में ही दो massless रॉड रखे हैं रेडियली, ठीक है। उसके अलोंग ये क्या करते हैं, कुछ देर बाद मूव करने लगते हैं। तो होता क्या है, कुछ देर बाद जब सिस्टम की एंगुलर वेलोसिटी जो है एट बाई नाइन omega हो जाती है, उस समय उन दो मासेस में से एक मास सेंटर से थ्री आर बाई फाइव की डिस्टेंस पे होता है। तो हमें बताना है उस इंस्टेंस पे दूसरा मास सेंटर से कितनी दूर पे होगा। तो आप इस सिस्टम में देख रहे हो कि यहाँ पे हमने बस दो मास रखा है और ये मास सिर्फ बिना किसी एक्सटर्नल फोर्स के रेडियली मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स यहाँ पे नहीं लगा है, एफ एक्सटर्नल अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब है कि टॉर्क एक्सटर्नल भी ज़ीरो होगा। क्यों? क्योंकि टॉर्क एक्सटर्नल हमारा क्या होता है, आर क्रॉस एफ, ठीक है। तो एफ अगर ज़ीरो है तो टॉर्क भी ज़ीरो होगा। इसका मतलब क्या है, मोमेंटम जो है हमारा वो कंजर्व रहेगा, that is L is conserved. अब एल इज कंजर्व्ड है तो इसका मतलब क्या होगा कि इनिशियली जो मोमेंटम था फाइनली भी वही एंगुलर मोमेंटम रह जाएगा। अब यहाँ पे बहुत लोगों को डाउट आता है कि यहाँ पे अगर सेंटर पे हमने दो सेम मास रखा था तो वो सेम डिस्टेंस पे होंगी कितने भी टाइम, अगर टाइम टी पे अगर थ्री आर बाई फाइव पे एक मास मिलता है तो दूसरा भी थ्री आर बाई फाइव पे मिलना चाहिए, क्योंकि दोनों के मासेस सेम है। तो लोग सोचते हैं कि same set of forces act करेगा सेम टाइम के लिए, तो दोनों का डिस्टेंस भी सेम होना चाहिए। पर यहाँ पे आप ध्यान दोगे, यहाँ पे इसने ये नहीं लिखा है कि आइडेंटिकल मासेस है हमारे पास, यानी नेचर ऑफ सरफेसेस अलग हो सकता है। तो जब ये दोनों रॉड मूव कर रहे होंगे तो हो सकता है कि दोनों का म्यू जो है massless रॉड और इनके बीच जो मासेस हैं उनके बीच जो फ्रिक्शन लग रहा है उनके, उनका जो म्यू है दोनों के लिए अलग हो। तो अगर एक के लिए म्यू वन है दूसरे के लिए म्यू टू है तो हो सकता है दोनों इक्वल नहीं हो। तो अगर इक्वल नहीं है तो ये कंक्लूड करना कि दोनों सेम डिस्टेंस पे होंगे कुछ टाइम टी के बाद, वो रॉन्ग होगा। तो इसके लिए हम L I is equal to L F ही लगाएँगे ताकि श्योर शॉट हमें आंसर मिले। तो एल इनिशियल हम कैसे लिखेंगे, L initial is equal to I initial omega initial ठीक है, अब शुरुआत में ये डायरेक्शन मान लेते हैं, ये omega ऐसे है तो omega के ही डायरेक्शन में एंगुलर मोमेंटम होगा शुरुआत में, और L I equal to L F होना है तो फाइनली भी यही डायरेक्शन होगा। तो हम डायरेक्टली मैग्नीट्यूड देखते हैं, उसको इक्वल करते हैं, ठीक है। तो हम सीधा लिखते हैं L I is equal to I initial omega, initial omega है तो हम omega रहने देते हैं। अब आप इनिशियली देखोगे तो ये दोनों ही पॉइंट्स जो थे वो सेंटर ऑफ रिंग थे, ठीक है। अगर सेंटर ऑफ रिंग थे तो इनके कारण मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं आएगा, क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया में जो आर स्क्वायर होता है वो इनके लिए क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो एल इनिशियल में क्या आ जाएगा, सिर्फ I of ring into omega. अब रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या लिखेंगे हम, एम आर स्क्वायर omega. अब आप फाइनली देखोगे तो फाइनली ये दोनों मासेस कुछ डिस्टेंस पे सेंटर से जा चुके हैं, तो एक्सिस से उनकी कुछ डिस्टेंस है, तो इस केस में R square not equal to zero है, तो इसलिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया इनका भी आएगा। तो उसके लिए हम लिखते हैं L F is equal to I of system. तो आई ऑफ सिस्टम हमारा क्या हो जाएगा, I ring plus I M one plus I M two, और फाइनल omega वो क्या था, एट बाई नाइन omega. अब रिंग का आई तो वही रह गया एम आर स्क्वायर, और एम वन का मास क्या था, एम बाई एट, और इनका डिस्टेंस दिया हुआ है थ्री आर बाई फाइव, इसका स्क्वायर। दूसरे का हमें नहीं पता है, उसको एक्स मानते हैं, तो ये एक्स स्क्वायर और ये हो गया एट बाई नाइन omega. अब ये हमारा एल एफ आ गया और एल इनिशियल हमने पहले निकाला, तो अब इस दोनों को इक्वेट कर देते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एम आर स्क्वायर omega जो कि एल आई है वो एल एफ के बराबर होगा, वो कितना आ जाएगा, square plus nine M R square by two hundred plus M by eight x square into eight by nine omega. यहाँ से omega omega cancel, M M भी कैंसिल। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये क्या आ जाएगा हमारा, R square is equal to eight by nine R square plus R square by twenty five plus x square by nine. अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो आर स्क्वायर इधर कॉमन लेते हैं, इधर आ गया हमारा one minus eight by nine minus one by twenty five is equal to x square by nine. अब नाइन को हम एल एच एस में भेज देते हैं तो हमारे पास आ गया R square nine minus eight minus nine by twenty five is equal to x square. इससे हमारे पास क्या आ गया, R square ये वन हो जाएगा तो one minus nine by twenty five is equal to x square. इसका मतलब sixteen by twenty five R square is equal to x square. इसको अगर हम स्क्वायर रूट करेंगे एल एच एस को तो हमारे पास आ जाएगा four by five R is equal to x. तो हमारी सेकेंड मास की क्या डिस्टेंस आ गई? फोर आर बाई फाइव। तो यहाँ पे आंसर है हमारा four R by five.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।